नमस्कार दोस्तों, मैं शांतनु आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel unique tech solution पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम कवर करेंगे इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के बारे में। हमने आपको बता दिया था जब हमने कैपेसिटर चैप्टर चालू किया था तो मैंने आपको बताया था कि कैपेसिटर दो प्रकार का होता है मुख्यतः। पहला होता है सिंपल कैपेसिटर और दूसरा होता है इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। तो हम सिंपल कैपेसिटर को पढ़ चुके हैं, उसकी टेस्टिंग भी देख चुके हैं। अगर आपने मेरा पिछला पुराने वीडियो कैपेसिटर से रिलेटेड या रेजिस्टेंस से रिलेटेड वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उन वीडियो की लिंक डाल दूंगा, वहां से जाकर आप मेरे पुराने वीडियो देख सकते हैं। और आज के वीडियो में हम स्पेशली कवर करेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर के ऊपर। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब के पास में जो घंटी का बटन है उसे ज़रूर ऑन कर दीजिए, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जब भी बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स सीरीज़ का अगला वीडियो लेके आऊँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और कोई सुझाव के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो बिना देर किए चलते हैं हमारे टॉपिक की ओर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कैपेसिटर में प्रयोग किए जाने वाले जो डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है उनके आधार पर दो प्रकार का होता है, एक सिंपल कैपेसिटर और इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। सिंपल कैपेसिटर हम आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है, सिंपल कैपेसिटर आपको मैं बता चुका हूं और आज हम देखेंगे इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। तो देखते हैं क्या होता है इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर, ये कैपेसिटर सादा कैपेसिटर से एकदम अलग होता है। जैसा कि मैंने बताया सिंपल कैपेसिटर आपको दिखा दिया, उससे थोड़ा अलग होता है। इसकी संरचना सेल जैसी होती है। ये क्या होता है दोस्तों, दिखने में जो अपने घड़ी का 1.5 वोल्ट का सेल आता है उसके जैसा दिखता है, पेंसिल सेल जैसा आता है वैसा दिखता है। इसलिए कई लोग इसको बोलचाल की भाषा में सेल भी कहते हैं कि सेल खराब हो गया, ठीक है। तो इसकी संरचना क्या होता है, सेल के जैसी होती है। इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के बाहर दो इलेक्ट्रोड यानी कि दो सिरे निकले होते हैं, जो कि हमारे सिंपल कैपेसिटर में भी होता था। लेकिन इस पर क्या होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव लिखा हुआ होता है। किस पर? इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के ऊपर। किस पर लिखा होता है? इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों लिखा हुआ होता है, ठीक है।
किसी भी सर्किट में इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटरों को लगाते समय इसकी पोलैरिटी का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। मतलब जैसे किसी सर्किट में इस तरह के कैपेसिटर ख़राब हो गए तो हमने कैपेसिटर निकाला और ऐसे नहीं लगा देंगे, उसको लगाने से पहले हमें उसको देखना पड़ेगा कि पुराने कैपेसिटर में पॉजिटिव किस तरफ था और नेगेटिव किस तरफ था। उसी हिसाब से हम नए कैपेसिटर को इंस्टॉल करेंगे। अगर आपने पोलैरिटी उल्टा कर दिया, या तो कैपेसिटर ख़राब हो जाएगा या फिर आपका सर्किट ख़राब हो जाएगा। तो इस प्रकार के कैपेसिटर को सर्किट में लगाने से पहले पोलैरिटी का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर छोटे साइज में बहुत अधिक मान की कैपेसिटी को चार्ज को स्टोर कर सकता है। ठीक है, मतलब ये आकार में तो बहुत छोटा होता है लेकिन ये बहुत अधिक चार्ज को स्टोर रख सकता है। इसका मैं एक डेडिकेटेड वीडियो नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि एक छोटा सा कैपेसिटर कितने वोल्टेज को स्टोर कर सकता है। ठीक है, तो मैं इसको आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कितनी देर तक स्टोर रख सकता है। तो उस वीडियो को देखने के लिए अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो पूरा प्रैक्टिकली होगा। ठीक है, तो छोटे साइज़ में क्या होता है, ये बहुत अधिक कैपेसिटी को स्टोर कर सकता है। इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर का मान और वर्किंग वोल्टेज उनके ऊपर लिखा होता है, मतलब इसका किस मान का कैपेसिटर है और कितने वैल्यू का कैपेसिटर है ये इसके ऊपर साफ साफ लिखा होता है। हमें किसी प्रकार की कोडिंग की मतलब कलर कोडिंग निकालने की या कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं होगी। देखते हैं नेक्स्ट, ये होता है दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। ठीक है, देखो इस पर इसका मान क्लियरली लिखा हुआ है। ओके, इसका मान क्या है, क्लियर लिखा हुआ है। और इसका जो ग्राफिकल सिंबल है जो कि आपको सर्किट में देखने को मिलेगा इस तरह का होगा। इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव लिखे होंगे, जैसे यहाँ पॉजिटिव लिखा है, ये नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव लिखा हुआ होगा, सर्किट में भी लिखा हुआ होगा। ठीक है, और सिंपल कैपेसिटर में क्या था दोस्तों, सिंपल कैपेसिटर का जो निशान था मैं आपको पीछे जाकर दिखा देता हूँ एक बार। ये देखो, इसमें किसी प्रकार का कोई निशान नहीं होता था, इसको हम कैसे भी सर्किट में लगा सकते थे, निकाला दूसरा लगा दिया, हमें पोलरिटी चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन हमारा जो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है इसको हमें पोलरिटी देख के ही लगाना होता है। ठीक है, अब आता है इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के प्रकार। जो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है आवश्यकता के अनुसार इसको कई 2-3 टाइप के बनाए गए हैं। तो पहला होता है सिंगल यूनिट।
इस कैपेसिटर की बॉडी में केवल एक ही कैपेसिटर होता है, मतलब सिंगल यूनिट, सिंगल कैपेसिटर, ठीक है। इसका मान इसके ऊपर लिखा होता है। इस प्रकार के कैपेसिटर को सिर्फ डीसी में ही उपयोग किया जाता है, मतलब जो सिंगल यूनिट electrolyte capacitor है इसको सिर्फ डीसी में ही उपयोग किया जाता है, ठीक है। इसको हम एसी पे उपयोग नहीं कर सकते, एसी पे लगाएंगे तो ये फट जाएगा। नेक्स्ट आता है मल्टी यूज़र या मल्टी यूनिट कैपेसिटर, ठीक है। तो मल्टी यूनिट इस प्रकार के कैपेसिटर में क्या होता है, एक ही बॉडी के अंदर कैपेसिटर की संख्या एक से अधिक होता है। मतलब जैसे मान लो ये दो अलग अलग कैपेसिटर है, इन दोनों कैपेसिटरों को एक बॉडी के अंदर फिट कर दिया जाए, ठीक है। अभी तो एक बॉडी के अंदर एक कैपेसिटर है जो कि 47 माइक्रोफैराड का, लेकिन इन दोनों बॉडी को हटा के इनके अंदर के मटेरियलों को एक अलग से बॉडी बना के उसमें भर दिया जाए तो क्या होगा, एक बॉडी के अंदर हमें दो कैपेसिटर मिल जाएंगे। कौन कौन से, 4700 माइक्रोफैराड का भी मिल जाएगा और 47 माइक्रोफैराड, यानी कि मल्टी हो गया, एक बॉडी के अंदर दो कैपेसिटर हमें प्राप्त हो गए, तो उसे क्या कहते हैं, मल्टी यूनिट या मल्टी यूजर कैपेसिटर, ठीक है। इसका ग्राफिकल निशान कुछ इस तरह का होगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, कैपेसिटर बड़ा जरूरत के अनुसार बढ़ा भी सकते हैं, मतलब 2, 3, 4 भी कर सकते हैं। तो इसमें क्या होंगे, जैसे सिंगल यूनिट में तो हमें दो टर्मिनल देखने को मिल रहा था, एक पॉजिटिव का एक नेगेटिव का। इसमें क्या होगा, मल्टी यूनिट में या मल्टी यूजर में हमें तीन, अगर दो कैपेसिटर होंगे तो तीन, जैसे कि यहाँ दिख रहा है एक कॉमन होगा, ठीक है, एक कॉमन होगा, एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव, ठीक है। मान लो ये कैपेसिटर 1 माइक्रोफैराड का है, ये 2 माइक्रोफैराड का है, तो क्या हो गया, एक ही कैपेसिटर के अंदर हमें 1 माइक्रोफैराड भी मिल गया, 2 माइक्रोफैराड भी मिल गया। तो हम जिसकी जहाँ ज़रूरत है उसको उपयोग कर सकते हैं, तो इसलिए इसको कहते हैं हम मल्टी यूज़र या मल्टी यूनिट कैपेसिटर। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इस वाले कैपेसिटर को भी दिखा दूंगा। नेक्स्ट आता है नॉन पोलराइज्ड कैपेसिटर। ये होता तो दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर ही है, परंतु इसमें पोलरिटी का लफड़ा नहीं होता है, ठीक है। क्यों नहीं होता है, क्योंकि इसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है। इस प्रकार के इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर का उपयोग एसी सप्लाई, मतलब जिन एसी सप्लाईयों में इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर की आवश्यकता होती है, जैसा कि मैंने बताया ये कैपेसिटर क्या होता है, छोटे आकार में बहुत अधिक चार्ज को स्टोर करता है, ठीक है। तो एसी सर्किट में भी कई ऐसी जगह होती है जहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा चार्ज स्टोर करने की आवश्यकता होती है, तो उन जगह पे हम इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर का उपयोग करते हैं। लेकिन मैंने आपको शुरू में बताया कि इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को हम सिर्फ डीसी पे यूज़ करते हैं। तो क्या किया इसको डिजाइनरों ने या साइंटिस्टों ने इसको इस तरह से मॉडिफाई किया कि इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को भी हम एसी पे उपयोग कर सकते हैं। तो इनका उपयोग एसी सर्किट पे कहाँ होता है, जैसे कि आपने देखा होगा पंखे, ठीक है, सीलिंग फैन, कूलर, फ्रिज के कंडेंसर, फ्रिज के जो अपने वो होते हैं, क्या कहते हैं उसको, कंप्रेसर, पानी की मोटर, इस तरह का जो कंडेंसर जिसको हम बोलते हैं, सेल बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, वो होता है हमारा नॉन पोलराइज्ड electrolytic capacitor. ठीक है, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, इसका मुख्यतः उपयोग एसी मोटर को स्टार्ट करने के लिए किया जाता है। इसमें क्या होता है, दो कैपेसिटर होते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक ही होते हैं, उनको इस तरह से जोड़ दिया जाता है, नेगेटिव को नेगेटिव से, पॉजिटिव को सॉरी नेगेटिव नेगेटिव जोड़ दिया, पॉजिटिव पॉजिटिव बाहर कर दिया, या फिर पॉजिटिव पॉजिटिव जोड़ दिया, नेगेटिव नेगेटिव बाहर कर दिया। तो इसमें हमें पोलरिटी को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि हम मोटर के कैपेसिटर को बिना देखे ही इधर का उधर लगा देते हैं। ठीक है, तो ये होता है नॉन पोलराइज्ड कैपेसिटर। अब आता है इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को हम कैसे चेक करते हैं। मैंने आपको नॉर्मल कैपेसिटर, सिंपल कैपेसिटर को चेक करना बता दिया। अब हम चेक कैसे इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को कैसे चेक करेंगे, तो सिंपल है। इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर, वही हमारा डिजिटल येलो वाला मल्टीमीटर होगा, मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी रेंज में रखेंगे। ओके, कंटिन्यूटी रेंज में रखेंगे। उसके बाद मल्टीमीटर के रेड प्रोब को कैपेसिटर के पॉजिटिव से, लिखा हुआ होगा कैपेसिटर के ऊपर, मैं अभी प्रैक्टिकली भी दिखा दूंगा, और मल्टीमीटर के ब्लैक प्रोब को कैपेसिटर के नेगेटिव से जोड़ देंगे। ठीक है, जैसे ही जोड़ेंगे हमें छोटी सी एक बीप की आवाज़ मिलेगी, साथ ही मल्टीमीटर की डिस्प्ले पर हमें कुछ रीडिंग देखने को मिलेगा। फिर वापस मल्टीमीटर 0 पे आ जाएगा या 1 पे आ जाएगा। बीप भी हमें थोड़ी देर के लिए मिलेगा, ज़्यादा लंबी नहीं, थोड़ी देर की 5-7 सेकंड की हमें एक बजर की आवाज़ सुनाई देगी या बीप की आवाज़ सुनाई देगी। उसके बाद क्या होगा, मल्टीमीटर वापस अपने जो स्टार्टिंग में जो स्टेज पे था उसी स्टेज पे आ जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, हम इस जो टर्मिनल है इसको उल्टा कर देंगे, यानी कि रेड को नेगेटिव में लगा देंगे, जो रेड प्रोब है इसको नेगेटिव में लगा देंगे और ब्लैक प्रोब है इसको हम पॉजिटिव में लगा देंगे। फिर वही क्रिया दोबारा होगी, यानी कि कुछ रीडिंग आएगा और साथ ही बीप की आवाज़ आएगी और फिर वापस मीटर 0 पे आ जाएगा। तो अगर ऐसा होता है तो हमारा कैपेसिटर ओके है। ठीक है, अगर बीप की आवाज़ कंटिन्यू आएगी तो हमारा कैपेसिटर क्या होगा, शॉर्ट होगा, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था। और अगर क्या होता है तीसरी कंडीशन, अगर मान लो हमने पॉजिटिव को पॉजिटिव से लगाया, नेगेटिव को नेगेटिव से लगाया, यहाँ पर बीप की आवाज़ आई, रीडिंग आई, उसके बाद मीटर 0 नहीं हुआ, किसी एक रीडिंग पे आके रुक गया। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, वह कैपेसिटर लीकेज है, लीक कर रहा है, उसका जो हमारा जो क्या होता है वो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल, उसमें प्रॉब्लम आ गया या वो ख़राब हो गया, तो कैपेसिटर चार्ज को लीक कर रहा है। उसको कंफर्म करने के लिए हम क्या करेंगे, वापस प्रोसेस को उल्टा करेंगे, यानी कि रेड प्रोब को नेगेटिव में लगा के और ब्लैक प्रोब को पॉजिटिव में लगा के देखेंगे। फिर वही पहले बीप की आवाज़ आएगा, उसके बाद नंबर 0 ना होकर किसी एक अंक पे या किसी डिजिट पे आके रुक जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा, हमारा कैपेसिटर ख़राब है। तो इस तरह से हम इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को चेक करते हैं और इसका हम एक प्रैक्टिकल भी देखेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम कैपेसिटर संयोजन यानी कि कैपेसिटर को किस तरह से, जैसे पैरेलल में जोड़ेंगे तो क्या होगा, सीरीज में जोड़ेंगे तो क्या होगा, ये भी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो आज हम हमारे इस कैपेसिटर को चेक करने का प्रैक्टिकल देख लेते हैं। तो चलिए चलते हैं हम हमारे वर्क टेबल की ओर।
तो दोस्तों ये होता है हमारे इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। आप देख पा रहे होंगे इसके ऊपर इसकी वैल्यू भी लिखी हुई है 220 माइक्रोफैराड, ये माइक्रो का निशान होता है, और 200 वोल्ट इसकी वर्किंग वोल्टेज है। एक मेरे पास ये है, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी है 330 माइक्रोफैराड और 200 वोल्ट। अब यहाँ इसके देखो ये माइनस माइनस यानी कि ये टर्मिनल नेगेटिव है और इसका जस्ट दूसरा अपोजिट वाला टर्मिनल क्या होगा, इसका पॉजिटिव टर्मिनल होगा। ऐसे ही यहाँ पे लिखा है माइनस माइनस, इसका अपोजिट ये यहाँ ऐसे देखेंगे हम तो आप देख सकते हैं ये माइनस माइनस है, ठीक है। तो ये अपना नेगेटिव टर्मिनल, ये अपना पॉजिटिव टर्मिनल, ठीक है। ये हमारे पास दो हैं और मेरे पास यहाँ पे भी है, ये देखो इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है 470 माइक्रोफैराड और 16 वोल्ट इसकी वर्किंग वोल्टेज, मतलब ये 16 वोल्टेज तक काम कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा और है मेरे पास, ये देखिए ये है, देखो यहाँ माइनस लिखा हुआ है, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी है 1000 माइक्रोफैराड और इसकी वर्किंग वोल्टेज कितनी है 25 वोल्ट। तो ये है हमारा सिंपल ये इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर। मेरे पास मल्टी यूज़र वाला कैपेसिटर अवेलेबल नहीं है, मैं नेक्स्ट जो इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको दिखा दूंगा। और ये होता है हमारे पास नॉन पोलराइज्ड इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर, जो कि हमारे पंखा, मोटर वगैरह में लगा होता है। देखो इसमें भी वैल्यू लिखा हुआ है 0.4 माइक्रोफैराड, ठीक है। इसकी टॉलरेंस यहाँ दिख रही होगी आपको ±5%, और ये 440 वोल्ट AC और 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी तक ये काम कर सकता है। तो इसको किस तरह से चेक करते हैं, इसको हम मल्टीमीटर से चेक नहीं कर सकते, तो इसकी टेस्टिंग अलग है। जो इसकी टेस्टिंग भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। आज के वीडियो में मैं आपको सिर्फ इस कैपेसिटर को कैसे टेस्ट करते हैं ये दिखाऊंगा। तो इस कैपेसिटर को कैसे चेक करेंगे, मैंने आपको बताया। पहले मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी रेंज में सेट करेंगे, ठीक है। इसको मैंने कंटिन्यूटी पे सेट कर दिया। अब आप देख पा रहे होंगे इसमें एक बजर की आवाज़ आएगी, ठीक है। मैं माइक के पास ले जाता हूँ, ये देखिए, ठीक है, बजर की आवाज़ आएगी। तो अब हम क्या करेंगे, कोई सा भी एक कैपेसिटर उठा लेते हैं। अब मान लो मैंने ये वाला कैपेसिटर ले लिया, ठीक है, बड़ा वाला ही ले लिया। अब ये क्या है, नेगेटिव, और ये क्या है, नेगेटिव। तो मैंने क्या करा, नेगेटिव को नेगेटिव में और पॉजिटिव को पॉजिटिव में जैसे लगाऊंगा, यहाँ कुछ नंबर आएगा, साथ ही बजर भी बजेगा थोड़ी देर के लिए, फिर वापस 1 आ जाएगा लिखा हुआ। ये देखो, एक मिनट, शायद ये चार्ज होगा, इसको डिस्चार्ज कर देता हूँ। ये देखो कुछ नंबर आया और बंद हो गया। अब इसको हम उल्टा करेंगे। अभी हमने क्या करा था, नेगेटिव में नेगेटिव लगाया था, पॉजिटिव में पॉजिटिव लगाया था। अब हम इसको उल्टा करेंगे। उल्टा करने से क्या हो रहा है, ये डिस्चार्ज हो रहा है, क्योंकि इससे नेगेटिव यहाँ जा रहा है और इससे पॉजिटिव नेगेटिव में जा रहा है। तो ये देखो डिस्चार्ज हो गया। अब ये देखो बजर की आवाज़ आया, ये बंद हो गया। तो इसका मतलब क्या है, ये कैपेसिटर ओके है। फिर देखो नेगेटिव को नेगेटिव में, पॉजिटिव को पॉजिटिव में। अभी हम क्या कर रहे हैं, कैपेसिटर को चार्ज कर रहे हैं। ये देखो चार्ज होकर वापस 1 हो गया, ठीक है। अभी ये कैपेसिटर चार्ज है, अब दोबारा लगाओगे, ये देखो, ठीक है, चार्ज होके वो 1 पे आ गया। ओके, अब हम इसको डिस्चार्ज करेंगे। डिस्चार्ज करने के लिए पॉजिटिव में नेगेटिव देंगे, नेगेटिव में पॉजिटिव, ये देखो, ठीक है। तो ये डिस्चार्ज हो गया, यानी कि हमारा ये जो कैपेसिटर है ये ओके है। अब हम नेक्स्ट कैपेसिटर पे देखते हैं, इस पे देखते हैं, ठीक है। ये देखो यहाँ लिखा हुआ नेगेटिव, तो हमने क्या करा, नेगेटिव को नेगेटिव में लगाया और पॉजिटिव को पॉजिटिव में। देखो मीटर में कुछ रीडिंग आएगा और फिर वापस 1 हो जाएगा। ये देखो कुछ रीडिंग आया और 1 पे आ गया, ठीक है। मैंने अभी इसको लगा रखा है। अब हम इसको उल्टा लगाएंगे, यानी कि नेगेटिव में पॉजिटिव और पॉजिटिव में नेगेटिव, ठीक है, इस तरह से। फिर वापस रीडिंग आएगा और 1 पे आ जाएगा। ये देखो, ये देखो, ठीक है। तो इसका मतलब ये कैपेसिटर भी ओके है। तो इस तरह से हम इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर को चेक करते हैं, ठीक है। जो हमारे इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर होता है, इस तरह से हम डिजिटल मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इस कैपेसिटर को चेक करने के लिए दोस्तों क्या करते हैं, जो इसके टर्मिनल तार हैं इसको हम डायरेक्ट एसी सप्लाई से लगा देंगे। उसके बाद दोनों तारों को टच करेंगे। टच करने से क्या होगा, ये चट से आवाज़ करेगा और स्पार्क होगा। तो इसका मतलब अगर स्पार्क अच्छा होता है, तेज़ होता है, तो मतलब ये कैपेसिटर ओके है। और स्पार्क अगर धीरे से होता है तो कैपेसिटर वीक है, यानी हमारा पंखा धीरे धीरे घूमेगा, तेज़ नहीं चलेगा, ठीक है। कभी कभी होता है ना, पंखा धीरे धीरे घूमता है तो कहते हैं कि सेल डाउन हो गया, सेल ख़राब हो गया, तो वो ये कैपेसिटर क्या होता है, वीक हो जाता है या लीक हो जाता है, जो मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। तो इसको कैसे टेस्ट करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो दोस्तों देखा आपने किस तरह से हम electrolyte capacitor को डीसी मल्टीमीटर द्वारा भी आसानी से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, जो मैंने आपको अभी वीडियो में दिखाया है, जो कैपेसिटर बड़ा वाला वो कितना चार्ज को स्टोर कर सकता है, ठीक है, कितना चार्ज स्टोर करेगा, इसको मैं एक प्रैक्टिकली दिखाऊंगा आपको। आपको देखने से पता लग जाएगा कि ये कैपेसिटर कितना ज़्यादा चार्ज को स्टोर कर सकता है। साथ ही मैं ये वाला कैपेसिटर भी आपको प्रैक्टिकली दिखा दूंगा, मेरे पास अवेलेबल है, ठीक है। तो अभी नहीं है, बाकी मैं कल ले आऊँगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इस वाले कैपेसिटर को दिखा दूंगा। और साथ ही ये वाला जो कैपेसिटर है इसको हम कैसे टेस्ट करते हैं प्रैक्टिकली चेक करवा दूंगा। नेक्स्ट वीडियो जो आएगा हमारा पूरा प्रैक्टिकल के ऊपर ही रहेगा। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों अगर आप मेरे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।